तो अब हम तमिलनाडु की जो एलेवेंथ क्लास की हिस्ट्री की बुक है उसका हम लोग सेकेंड चैप्टर करेंगे, जिसमें हड़प्पन कल्चर के बारे में दिया हुआ है। इसमें थोड़ा सा प्री हिस्टोरिक इंडिया भी है और हड़प्पन कल्चर भी है, ये हम देखेंगे कि क्या होता है। तो एनीवे चैप्टर का जो आउटलाइन है वो ये है कि सबसे पहले हमें प्री हिस्टोरिक पीरियड के बारे में जानना है कि वो होता क्या है। फिर हम जानेंगे कि origin and evolution of Harappan culture कैसे हुआ, हड़प्पन सिविलाइजेशन का ओरिजिन एंड इवोल्यूशन कैसे हुआ। फिर हम उनके सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन को भी देखेंगे, फिर उनका कल्चरल जो लाइफ था उसको डिस्कस करेंगे और फिर उनके डिक्लाइन के बारे में पढ़ेंगे कि डिक्लाइन कैसे हुआ। ठीक है, ह्यूमन सेटलमेंट की जो हिस्ट्री है वो ऐसे तो जाती है प्री हिस्टोरिक टाइम तक। प्री हिस्टोरिक टाइम वो टाइम होता है जिसके बारे में हमारे पास कोई रिकॉर्ड रिटर्न में अवेलेबल नहीं है। ठीक है, रिटर्न में अवेलेबल नहीं है अगर रिकॉर्ड, तो हम उसको प्री हिस्टोरिक पीरियड बोलते हैं। However plenty of archaeological remains जो है वो मिलते हैं, उसके हिसाब पे हम रिकंस्ट्रक्शन कर लेते हैं थोड़ा बहुत हिस्ट्री का, जो कि प्री हिस्ट्री का पीरियड है उसका भी है ना। इंस्क्रिप्शन नहीं मिलेंगे, रिटर्न रिकॉर्ड नहीं मिलेगा, लेकिन कुछ आर्कियोलॉजिकल ऑब्जेक्ट्स तो मिल सकते हैं, आर्टिफैक्ट्स तो मिल सकते हैं। तो उसमें क्या क्या मिल सकता है? Stone tool, pottery, artifacts and metal implements used by pre history period. The development of archaeology helps us to understand the life and culture of the people who lived in this period. Archaeology से बहुत मदद मिलता है जैसे जैसे। एनीवे, इंडिया में प्री हिस्टोरिक पीरियड को तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है, पैलियोलिथिक, मीजोलिथिक, नियोलिथिक। पैलियोलिथिक मतलब ओल्ड स्टोन एज, हम ये डिस्कस कर चुके हैं N C E R T six class में। मीजोलिथिक जिसमें माइक्रोलिथ मिलते थे, छोटे छोटे stones, middle stone middle stone age, और थर्ड है नियोलिथिक या न्यू स्टोन एज। और फिर इसके बाद आता है एक मेटल एज। मेटल एज के बारे में भी डिस्कस करेंगे। लेकिन ये जो डिफरेंट डिफरेंट ये जो पीरियड्स हैं वो पूरे पूरे इंडियन सब कॉन्टिनेंट में एक ही साथ नहीं होंगे, ठीक है, क्योंकि ये आ, स्टोन का जो साइज शेप है उसके आधार पे बांटा गया है। तो हो सकता है कि हड़प्पा कल्चर में माइक्रोलिथ चल रहे थे, तो मे बी एक एग्जांपल ले लीजिए कि गारो हिल्स में कुछ और टाइप का स्टोन चल रहा था। तो ये जो एज है यूनिफॉर्म नहीं है इंडियन सब कॉन्टिनेंट में। अच्छा, the dating of the pre Harappa pre historic period is done scientifically. कैसे डेटिंग करते हैं प्री हिस्ट्री पीरियड का, जो कुछ लिखा हुआ मिलता नहीं, तो एज पता करने के लिए रेडियो कार्बन डेटिंग को यूज करते हैं। रेडियो कार्बन डेटिंग ये होता है कि प्लांट्स वगैरह जैसे हैं तो फोटोसिंथेसिस होती है तो वो कार्बन एक्यूमुलेट करते हैं, तो कार्बन फोर्टीन भी एक्यूमुलेट करते हैं। अब कार्बन फोर्टीन जो है वो रेडिएशन करता है, उसकी हाफ लाइफ होती है और धीरे धीरे उसको एलिमिनेट करता है अंदर से। तो जैसे कोई प्लांट है डेड, या इस प्लांट को किसी एनिमल ने खाया है डेड, तो धीरे धीरे कार्बन फोर्टीन जो है वो डिके होके उससे खत्म होगा। तो लास्ट में कितना कार्बन फोर्टीन का अमाउंट बचा हुआ हमें उसमें मिला है फॉसिल में, उसके हिसाब से हम कैलकुलेट कर सकते हैं कि कितना पुराना होगा, राइट।
तो ये होती है रेडियो कार्बन डेटिंग। दूसरा मेथड है डेंड्रोक्रोनोलॉजी। ट्री के जो रिंग्स बनते हैं ना, वो सीजन के हिसाब से रिंग्स बनती हैं स्प्रिंग वगैरह में, तो उन रिंग्स को जब आप काउंट करोगे तो उसको डेंड्रोक्रोनोलॉजी बोलते हैं, तो साल पुराने पते चल जाएंगे आपके। प्री हिस्ट्री के कुछ लोकेशंस देख लीजिए। रॉपर आपको पता ही है, राजस्थान, ये सॉरी पंजाब में है। कालीबंगन कहाँ पे है? कालीबंगन जो है आपके राजस्थान में है। मोहनजोदाड़ो सिंध में है, इंडस के बैंक पे। लोथल गुजरात में है। शिशुपालगढ़ उड़ीसा में पड़ता है। मास्की जो है इसके बारे में बताऊंगा, ये मास्की है, ये आनंदपुर है, ये ब्रह्मगिरी लिखा हुआ है लेकिन प्रोबेबली ब्रह्मगिरी होगा कर्नाटक में। ये पल्लावरम है, ये चेन्नई के पास पड़ता है। और ये है अधिचन्नालूर, अधिचन्नालूर जो है वो तमिलनाडु में पड़ता है। यहाँ पे एक मास्की है इंपॉर्टेंट, ये मास्की है यहाँ पे, है ना। Maski is a town and archaeological site in Rai, ओ हो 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 हो, इतना हैवी हो गया ना ये लैपटॉप के लिए, हाँ सह नहीं पा रहा, लंबा वीडियो हो गया ना, ठीक है। Maski is an archaeological site in Raichur district of state of Karnataka. Sorry sorry, हाँ क्या करूं, चलिए आगे पढ़ लेते हैं, लोकेशन बाद में डिस्कस करेंगे। लोकेशन मैं बाद में आपको सारे दिखा दूंगा, ठीक है। I am sorry, वो लैपटॉप परफॉर्मेंस नहीं ले पा रहा है, काफ़ी देर से ऑन है मेरा लैपटॉप ना, दस साल पुराना है। आज के वीडियो थोड़ा ज़्यादा लंबा हो गया, it's not able to cope. Okay, मैं ट्राई करता हूँ कि कुछ मैं आपको कर्सर नहीं मूव करूँगा, नहीं तो वो मूव करूँगा तो वो उसको कैच करने के चक्कर में लोड एक्स्ट्रा हो जाएगा। तो Maski is a town and archaeological site in Raichur district of the Karnataka. It lies on the bank of the Maski river. Maski river जो है यहाँ पे वो तुंगभद्रा की ट्रिब्यूटरी है, उसके बैंक पे आपको मिल जाएगा मास्की नाम का प्लेस, है ना। मास्की को पहले अलग अलग नाम भी कुछ है, महासंघा या मसांगी। जो इसका इम्पोर्टेंस क्या है कि एक तो प्री हिस्टोरिक पीरियड में भी है, दूसरा एम्पेरर जो अशोक था उसका यहाँ पे एक माइनर रॉक एडिक्ट मिलता है ना, उन्नीस सौ पंद्रह में खोजा गया था। ये जो है फर्स्ट एडिक्ट था जहाँ पे अशोका का रियल नाम प्रेजेंट था, अशोका, है ना। अदरवाइज अशोका का हर जगह नाम क्या प्रेजेंट था, देव, ये था देवनम पिया पिया दासी। अशोका का हर जगह नाम क्या था, देवनम पिया पिया दासी। और और ये रॉक एडिक्ट में क्या है, अशोका। एक पहला ये था रॉक एडिक्ट जहाँ पे अशोका का रियल नाम था, बाकी सब जगह देवनम पिया दासी था, है ना। तो इस तरह से इसी रॉक एडिक्ट से एक्चुअली पता चलता है कि अशोका का रियल नाम जो था वो अशोका था, देवनम पियादासी नहीं था। तो ओके, तो मास्की में एक और चीज हुई थी, Maski is also the place of Raichur Doab, है ना, तुंगभद्रा के है ना बेसिन में, मतलब मास्की जो है तुंगभद्रा की ट्रिब्यूटरी है उसके बेसिन में है। तो यहाँ पे क्या था कि चोलास का हेजेमनी था एक टाइम पे, और यहीं पे राजेंद्र चोला वन ने डिफीट किया था जयसिम्हा टू को, जो कि वेस्टर्न चालुक्य रूलर था। देख रहे हैं दस सौ उन्नीस सौ दस सौ उन्नीस और दस सौ बीस एडी के अराउंड लड़ाई हुई थी। और वेस्टर्न चालुक्य का रूलर जो मैंने आपको पहले भी बताया है जयसिम्हा टू था, उसको राजेंद्र वन राजेंद्र चोला वन ने ये मास्की में ही हराया था। और मास्की में प्री हिस्ट्री का भी एक्सकेवेशन हुआ है और मास्की में अशोकन इंस्क्रिप्शन भी मिलता है जिसमें अशोका का रियल नाम है। ठीक है, तो आपको मास्की समझ में आ गया। और कोई लोकेशन थी क्या यहाँ पे इम्पोर्टेंट? सोन, पोथोहार, भीमबेटका, आद, आदमगढ़, अतीरापल्ली, लंघास, बेलन रिवर, हल्लूर, पय्यमपल्ली, उतनूर, पेन्नार, नाग ये नागार्जुन कोंडा, अधिचन्नालूर आपको दिखा रहा था ना, यहाँ पे था ये, यहाँ पे अधिचन्नालूर मैंने आपको तमिलनाडु में बताया था। ये देखिए Adichanallur is an archaeological site in Thoothukudi district. Thoothukudi district में है तमिलनाडु में, यहाँ पे अधिचन्नालूर। और अर्ली पार ये यहीं पे कोरकाई जो था ना, यहीं पे था जहाँ पे अर्ली पांड्यन किंगडम का कैपिटल था। ये मैंने आपको बताया हुआ संगम लिटरेचर वाले चैप्टर में, कोरकाई यहीं पे था कैपिटल पांड्यन किंगडम का। और ये आपको पच्चीस सौ से दो हज़ार बीसी मतलब प्री हिस्ट्री पीरियड में यहाँ पे कुछ रेडियो कार्बन डेटिंग के द्वारा स्केलेटन्स वगैरह मिले हैं, पता चला है। ठीक है, डेंड्रोक्रोनोलॉजी में हम लोग नंबर ऑफ ट्री रिंग्स पढ़ते हैं, वुड में काउंट करके ट्री की एज पता कर लेते हैं ना। अब पैलियोलिथिक या ओल्ड स्टोन एज के बारे में बात करें तो इंडियन सब कॉन्टिनेंट में अलग अलग जगह पे अलग अलग पैलियोलिथिक या ओल्ड स्टोन एज पाई जाती है। एक सेकंड, खांसी। The old stone age sites are widely found in the various parts of the Indian subcontinent. बहुत सारे मिलते हैं ओल्ड स्टोन के एज। पहले भी हमने पैलियोलिथिक वाला ncert ट्वेल्थ में भी, भी देखा था, यहाँ भी कुछ लोकेशन बताएंगे वो भी देख लेते हैं, है ना। जनरली वाटर सोर्सेज के पास पाए जाते हैं ना। रॉक शेल्टर्स जो हैं पैलियोलिथिक पीपल ने कई सारे बनाए थे, वो पूरे इंडियन सब कॉन्टिनेंट में फैले हुए हैं, है ना। इसके अलावा वो लोग रेयरली हट्स में भी रहते थे जो कि लीव्स के बनाए होते थे पैलियोलिथिक साइट वगैरह में, कुछ रेयरली लीव्स के बनाए होते, अदरवाइज वो रॉक शेल्टर में रहते थे। तो ओल्ड स्टोन या पैलियोलिथिक के कुछ इंपॉर्टेंट लोकेशन उन्होंने बताए हैं। वहां पे हमने कर्नूल पढ़ा था, है ना, भीमबेटका पढ़ा था, एक और कोई लोकेशन पढ़ी थी जो हमें याद नहीं आ रहा। अब यहाँ पे हम सोन वैली भी पढ़ रहे हैं, Potwar plateau on the north western India. उसके अलावा शिवालिक हिल्स नॉर्थ इंडिया में, Bhimbetka in Madhya Pradesh, Adamgarh hill in Narmada valley, Kurnool in Andhra Pradesh और अतीरा मपक अतिरामपक्कम चेन्नई के पास। अब मैं ये लोकेशन आपको दिखा रहा हूँ। सोन वैली जो है, सोन वैली और पोटवार प्लेटू ये दोनों पाकिस्तान में पड़ते हैं। सोन वैली जो है वो पाकिस्तान में इस्लामाबाद के करीब फ्लो करती है और उसी सोन सोन रिवर जो है और उसी सोन रिवर का बन जाता है सोन वैली, और पोटवार प्लेटू भी वहीं पे है।
सोन रिवर है ना, a river in Punjab Pakistan. The Son river is an important stream of the Pothohar और North Punjab region in Pakistan. Punjab region का जो नॉर्दर्न पार्ट है पाकिस्तान में उसको पोथोहार प्लेटू बोलते हैं, उसी पे इस्लामाबाद है। तो यही जो पोथोहार प्लेटू है उसमें सोन रिवर फ्लो करती है। तो ये जो है लोकेशन, ये पैलियोलिथिक साइट है, है ना, पोथोहार प्लेटू। ये रहा पोथोहार प्लेटू पाकिस्तान में, हमारे कश्मीर के ऑलमोस्ट पैरेलल, यहीं पे इस्लामाबाद है, ठीक है। सोनियन कल्चर भी इसको बोलते हैं। आज़ाद कश्मीर जो उनके हिसाब से है, हमारे हिसाब से जो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर है उसके एडजेसेंट पड़ता है। इस्लामाबाद इसीलिए चूंकि प्लेटू पे है तो काफ़ी सुंदर जगह हो जाती है, आपको अंदाज़ा शायद ना हो। ये इस्लामाबाद है, ये इस्लामाबाद है, देखो ऐसा दिखता है इस्लामाबाद इसी प्लेटू पे होने के कारण। जस्ट लाइक रांची है ना, काफ़ी सुंदर दिखता है प्लेटू पे होने के कारण, ठीक है। सोन वैली देख लिया आपने, पोटवार प्लेटू देख लिए, दोनों लोकेशन इस्लामाबाद के आसपास हैं, ये पैलियोलिथिक साइट्स हैं। थोड़े बहुत शिवालिक हिल्स जो हैं हमारे, मतलब हिमालय के जो शिवालिक हिल्स हैं, लोअर हिल्स, उनमें भी थोड़ा सा हम पैलियोलिथिक साइट्स हैं कई कई जगह पे। भीमबेटका केव्स मध्य प्रदेश में नर्मदा के अराउंड हैं, और आदमगढ़ जो हिल्स हैं वो भी नर्मदा वैली में है। तो भीमबेटका और आदमगढ़ हिल्स देख लेते हैं। ये पोथोहार प्लेटू को काट देता हूँ, लोड कम होगा, लैपटॉप आवाज़ दे रहा है। Bhimbetka rock shelters. The Bhimbetka rock shelters are an archaeological site in central India that span the prehistoric मतलब पैलियोलिथिक और मीजोलिथिक दोनों पीरियड वहाँ पे मिलेंगे, ठीक है। पैलियोलिथिक और मीजोलिथिक दोनों मिलेंगे वहाँ पे भीमबेटका केव्स के आसपास, as well as the historic period. इसमें बहुत सारे ट्रेसेज मिले हैं ह्यूमन के इंडियन सब कॉन्टिनेंट के, और एविडेंस है ये स्टोन एज का। और कहाँ पे है? रायसेन डिस्ट्रिक्ट में। रायसेन डिस्ट्रिक्ट कहाँ पड़ता है? ये जो मध्य प्रदेश है इसके बीच में सेंटर में नर्मदा यहाँ से ऐसे फ्लो कर रही है लेफ्ट साइड में, यहाँ पे रायसेन डिस्ट्रिक्ट है, यहीं पे अपना भीमबेटका केव्स है, ठीक है। भोपाल से थोड़ी ही दूर है। ये यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। इसमें कई सारे सेवन हिल्स हैं और सेवन फिफ्टी रॉक शेल्टर्स हैं, सेवन फिफ्टी रॉक शेल्टर हैं। और ये रॉक शेल्टर की जो एज है ना, वन लाख ईयर्स अगो तक चली जाती है, वन लाख ईयर्स अगो तक। तो इतना पुराना है ये पैलियोलिथिक साइट। तो मैं आपको ये बाद में अलग से भीमबेटका के आएगा आर्ट एंड कल्चर में डिटेल में आएगा, इनफैक्ट ncert की फाइन आर्ट में, तो यहाँ ज़्यादा डिस्कस करने की जरूरत नहीं है। आपने ये देख ले लिया पैलियोलिथिक और मीजोलिथिक और हिस्टोरिक रायसेन में UNESCO world heritage site one lakh years ago, है ना। तो ये चलेगा नर्मदा वैली। <coughs> उसके बाद नर्मदा वैली में हमने आदमगढ़ हिल्स भी सुनी। Adamgarh hills is in Hoshangabad district, वहीं पे रायसेन है और उसी के पास में होशंगाबाद है। आपको अगर कंफ्यूजन हो रहा है तो मैं आपको अच्छे से दिखाता हूँ। ओ, मध्य प्रदेश के मैप में नहीं दिखा रहा।
रायसेन के बगल में आदमगढ़ हिल्स है। आदमगढ़ हिल्स भी वही नर्मदा के बैंक में है, लेकिन ये होशंगाबाद डिस्ट्रिक्ट में है ना। तो ये रहा होशंगाबाद डिस्ट्रिक्ट। तो यहाँ पे भी हमें पैलियोलिथिक साइट है। Adamgarh hills are famous for pre historic rock shelters and rock paintings found in the hills. Stone age artefacts, lower Palaeolithic and Mesolithic. Palaeolithic और मीजोलिथिक मिलते हैं यहाँ पे, है ना। नियोलिथिक की बात तो नहीं हुई है, ठीक है। तो ये हो गया सोन वैली हो गया, पुटवार प्लेटू हो गया, शिवालिक हिल्स हो गया, भीमबेटका केव्स हो गया, आदमगढ़ हिल्स हो गए, कर्नूल इन आंध्र प्रदेश, वो तो जानते हो, पहले भी हमने देखा है शायद। और दूसरा अटीरा मपक्कम इन नियर चेन्नई, ये अटीरा मकप्पम है, चेन्नई के पास है। तो ये भी एक पैलियोलिथिक साइट है, स्टोन टूल्स वगैरह यहाँ पे पाए गए थे। इजी, ये सारे लोकेशन हो गए, ये पैलियोलिथिक है ना। In the old stone age food जो है वो हंट करके पाया जाता था एनिमल का। उसके अलावा एडिबल प्लांट और ट्यूबर कलेक्ट किए जाते थे, तो हंटर गैदरर हो गए ये लोग। इसके अलावा स्टोन टूल्स जो थे वो हैंड साइज थे, फ्लेक्ट ऑफ करके पेबल से बनाए जाते थे हंट करने के लिए एनिमल को। स्टोन इम्प्लीमेंट्स जो बनाए जाते थे, औजार जो बनाए जाते थे, वो हार्ड रॉक के बनाए जाते थे, जिसको मतलब हार्ड रॉक के बनाए जाते थे क्वार्टजाइट से। लार्ज पेबल्स जो थे वो जनरली रिवर के टेरेसेस में पाए गए हैं। हंटिंग जो है उसके लिए कंबाइंड एफर्ट चाहिए था लोगों का, लार्ज और लोगों का ग्रुप एफर्ट चाहिए था, और सबके पास माना जाता है कि लार्ज स्टोन एक्सेस होते थे। We have little knowledge about their language and communication. Their way of life became modified with the passage of time since they made attempts to domesticate animals. फिर domesticate animal वही पुरानी बातें हो रही हैं। क्रूड पॉट बनाए, डोमेस्टिकेट के एनिमल को, प्लांट्स ग्रो करने शुरू किए। A few old stain stone age paintings Old Stone Age paintings have also been found on the rocks of Bhimbetka and other places. पहले डिस्कस कर लिया विकिपीडिया पे कि भीमबेटका में रॉक पेंटिंग्स पाई जाएंगी। The period is before ten thousand B C is assigned to the old stone age. Bhimbetka तो एक लाख साल पहले से शुरू हो जाता है। यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि दस हजार बीसी से पहले का जो पीरियड है उसको उसको हम लोग पैलियोलिथिक एज बोलेंगे। अब मीजोलिथिक चले जाओ और middle stone age, the next जो स्टेज है उसको मीजोलिथिक एज बोलते हैं। ये दस हजार बीसी से छह हजार बीसी के बीच में हुआ, टेन थाउजेंड बीसी से six thousand B C. It was a transitional period phase between Palaeolithic और नियोलिथिक के बीच का ये ट्रांजिशन का फेज है। मीजोलिथिक रिमेन्स कहाँ मिले हैं, मैप नहीं दिखाया लेकिन हम देख लेंगे। लंघास गुजरात में, Adamgarh in Madhya Pradesh and also in some places of Rajasthan, Uttar Pradesh and Bihar. ठीक है, मीजोलिथिक कहाँ कहाँ मिला है, एक तो ncert वाली जो मैप थी वो आप रिवाइज कर लीजिएगा। उसके अलावा मीजोलिथिक यहाँ पे एक बता रहा है नया लोकेशन लंघाज इन गुजरात, ये रहा लंघाज इन गुजरात, मेहसाना डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, है ना, मेहसाना डिस्ट्रिक्ट है ये, यहाँ पे लंघाज है, यहाँ पे आपको मीजोलिथिक रिमेन्स मिल जाएंगे।
तो मीजोलिथिक के कौन से हो गए? लंगाज इन गुजरात, उसके अलावा आदमगढ़ इन मध्य प्रदेश, वो आपने ऑलरेडी देख लिया नर्मदा वाले थे पहले, अभी तो डिस्कस हुआ कि मीजोलिथिक आदमगढ़ में आपको मीजोलिथिक और पैलियोलिथिक दोनों मिलेगा। इसके अलावा थोड़ा बहुत राजस्थान, उत्तर प्रदेश और बिहार में भी मिल जाएगा। तो जब आप पेंटिंग्स देखते हो, रॉक कट वाले जो रॉक कट शेल्टर्स जो उनमें पेंटिंग देखते हो, तो थोड़ा उनको आपको लाइफ स्टाइल के बारे में पता चलता है, इकोनॉमिक एक्टिविटी के बारे में पता चलता है मीजोलिथिक लोगों के बारे में। और और हर in the site of Mesolithic age a different type of a stone tool is found. These are tiny, आ गई वही बात, these are tiny stone artifacts often not more than five centimeter in size and therefore are called microliths. पहले भी डिस्कस किया है कि मीजोलिथिक पीरियड में जो छोटे छोटे स्टोन टूल मिलने लगे थे उनको हम लोग माइक्रोलिथ बोलते हैं। The hunting gathering pattern of life continued during this period. Hunting gathering अभी भी चल रहा है मीजोलिथिक में, ठीक है, मीजोलिथिक में भी हंटिंग गैदरिंग हो रही है, लेकिन बड़े बड़े एनिमल को मारने की जगह छोटे छोटे एनिमल को फिशिंग वगैरह शुरू कर दिया गया है ना। इस टाइम पे बो और एरो का भी विकास हो चुका था, तो तीर लगाते थे, मारते थे जोर से जहर लगा के। Also there began a tendency, जिंदगी भी तो जहर है। Also there began a tendency to settle for longer periods in an area. तो अब थोड़ा ना लोग थक गए, जैसे हम लोग थक चुके हैं ना, वैसे ये लोग भी थक गए और सेटल होने लगे एक जगह कि ठीक है फाइन, नहीं दौड़ेंगे चलो। तो सेटल होने लगे तो उन्होंने बोला एनिमल्स को कि चलो यार साथ ही रह लो, तुम्हें बार बार क्या मारूं, तुम्हें प्रजनन करा के पैदा करा करा के मारूं। Therefore domestication of animals and horticulture and primitive cultivation started. Animals bones are found in this sites and this include क्या क्या मिलेगा? डॉग, पहले बोला था ना dog one of the most easily tameable animals, dog, deer, bow, ostrich उस टाइम पे था, है ना। Occasionally burials of the dead along with some microliths and shells seem to have been practiced. ये देखा गया कि कुछ लोग मतलब ब्यूरियल्स में माइक्रोलिथ और शेल्स वगैरह भी डालते थे, ये भी डिस्कस हो चुका है यार। नियोलिथिक एज की बात करें तो इसमें रिमार्केबल प्रोग्रेस होता है। सिक्स थाउजेंड बीसी से फोर थाउजेंड बीसी का जो एरा है उसको नियोलिथिक बोलते हैं। और कश्मीर वैली में आपको नियोलिथिक एज मिल जाएगी। चिरांड बिहार में, सारन याद है, सारन चिरांड बिहार, वहाँ पे आपको नियोलिथिक एज मिल जाएगी। बेल, बेलन वैली मैंने आपको बताया था ना, बेलन वैली, बेलन रिवर है जो कि टॉन्स की ट्रिब्यूटरी है प्रयागराज में। वहाँ पे दो लोकेशन मैंने आपको बताई थी, आप याद करके देखिएगा कौन सी लोकेशन थी तो आपको याद आ जाएगा। और वहाँ पे राइस का कल्टीवेशन सबसे पहले शुरू हुआ था, तो वो लोकेशन आपको वीडियो में पीछे करके देख लो आप। The important Neolithic sites जो है साउथ इंडिया में मास्की, मास्की डिस्कस कर लिया, कर्नाटका में रायचूर में पड़ता है। इसके अलावा ब्रह्मगिरी है ना, मास्की ब्रह्मगिरी, Hallur and Kodekal in Karnataka. Karnataka में चार लोकेशन बोल रहे हैं नियोलिथिक साइट की। एक तो मास्की बोल रहे हैं, मास्की हमने डिस्कस कर लिया। ब्रह्मगिरी है, ब्रह्मगिरी ठीक है, अब ऐसे ही जान लो कि यहाँ पे है अपने कर्नाटका में। उसके अलावा एक हल्लूर है और एक कोडेकाल है। तमिलनाडु में पय्यमपल्ली जो है वो एक नियोलिथिक साइट है, और तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश में उतनूर जो है एक नियोलिथिक साइट है। तो ये है बेलन रिवर, उत्तर प्रदेश में फ्लो करती है, ये सोनभद्र डिस्ट्रिक्ट से निकलती है। ये देखो आप, ये सोनभद्र, हाँ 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 ये सोनभद्र डिस्ट्रिक्ट से निकलती है और यहाँ से होते हुए ये मिर्जापुर में जाती है। मिर्जापुर के बाद ये प्रयागराज है, यहाँ पे टोन्स में मिल जाती है। तो यहाँ पे कुछ आर्कियोलॉजिकल साइट मिली है बेलन के वैली में, नियोलिथिक साइट्स। हल्लूर अपने बताया कि कर्नाटका में है, यहाँ पे हल्लूर पड़ता है ना, ये हावेरी डिस्ट्रिक्ट में है हल्लूर। पय्यमपल्ली जो है वो वेल्लोर डिस्ट्रिक्ट के ही अंदर पड़ता है तमिलनाडु में। और उतनूर जो है आंध्र प्रदेश में, मैंने आपको बताया ये रहा उतनूर, वो आदिलाबाद, अब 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 ये तेलंगाना में पड़ेगा है ना, क्योंकि ये तेलंगाना है, आंध्र प्रदेश तो इधर रह गया। वो तेलंगाना के यहाँ पे एकदम टॉप मोस्ट जो डिस्ट्रिक्ट है वो है डिस्ट्रिक्ट आदिलाबाद। आदिलाबाद के अंदर उतनूर नाम की जगह ये नियोलिथिक साइट है। ठीक है, समझ गए। तो इंपॉर्टेंट नियोलिथिक साइट्स कौन रहे? मास्की हो गया कर्नाटका में, ब्रह्मगिरी हो गया कर्नाटका में, हल्लूर भी देख लिया कर्नाटका में कहाँ पे है, और उसके अलावा हमने कोडेकाल सुन लिया कि कर्नाटका में है। पय्यमपल्ली जो है तो वो तमिलनाडु में है, वही वेल्लोर में, और उतनूर जो है वो आंध्र प्रदेश में है। और यहाँ पे आप काट के आप तेलंगाना कर लेना, आदिलाबाद डिस्ट्रिक्ट में है। नियोलिथिक कल्चर का यूनिक क्या है कि वो practice of agriculture, domestication of animal, ये शुरू हो गया। इसके अलावा उनके जो स्टोन टूल्स है वो उन पे पॉलिशिंग हो गई है ना, और पॉटरी बनने लगी। ये मैंने ncert का सिक्स क्लास के में डिस्कस किया था कि नियोलिथिक में जो है स्टोन टूल का पॉलिशिंग शुरू हो गया था। In fact, the cultivation of plants and uh, domestication of animals led to the emergence of village communities based on sedentary life. Village community community का विकास हो गया प्लांट्स और एनिमल्स के डोमेस्टिकेशन पे, लेकिन याद रखना अर्बन कल्चर अभी डेवलप नहीं हुई है। आहा। The chief characteristic feature of the Neolithic culture are the practice of agriculture, domestication of animals, polishing of stone tools हो गया था। There was a great improvement in technology of making tools and other equipments by man. Stone tools were were now polished. Stone tools जो थे वो अब उन पे पॉलिश होने लगी, और polished axes were found to be more effective tools for hunting and cutting trees. Mud brick houses were built instead of grass huts. पहले क्या था, पैलियोलिथिक वगैरह में, मीजोलिथिक में ग्रास के हट बनाए जाते थे, लेकिन अब क्या बनाए जा रहे हैं, या फिर रॉक शेल्टर होता था, अब क्या बनाए जा रहे हैं, ग्रास हट की जगह मड ब्रिक बनाए, मड ब्रिक के हाउसेज बनाए जा रहे हैं, है ना।
व्हील्स यूज होने लगे पॉटरी के लिए। पॉटरी के लिए व्हील्स यूज करना एक अलग बात है, वो कला है। Pottery was used for cooking as well as for storage of grain, सबको पता है। लार्ज अर्न्स होते थे जिनमें हम कॉफिन्स रखते थे वो लोग और ब्यूरियल ऑफ the dead करते थे। There was also improvement in agriculture. Wheat, barley, wheat barley तो हर जगह आएगा सबसे पहले। वीट, बार्ली, राइस, राइस भी आ गया यहाँ पे अपने बेलन वैली से। Millet was cultivated in different areas at different points of time. Rice cultivation was extensive in eastern India, वही उत्तर प्रदेश प्रयागराज का area. Domestication of sheep, goat and cattle was widely prevalent. Sheep है, गोट है, कैटल है, हॉर्स नहीं है। Cattle was used for cultivation and for transport. The people of Neolithic age used clothes made of cotton आ गया था नियोलिथिक एज में, इसके अलावा वूल भी आ गया था, कॉटन वूल आ चुके हैं नियोलिथिक एज में। अब चले आइए मेटल एज में, यहीं से हड़प्पा की कहानी शुरू होगी। The Neolithic period के बाद जो है वो चैल्कोलिथिक एज आता है। चैल्कोलिथिक मतलब होता है कॉपर स्टोन एज, ठीक है। लिथिक मतलब एज, सॉरी स्टोन, और चैल्को मतलब शायद कॉपर होता है। तो चैल्कोलिथिक जो स्टेज है उसको कॉपर स्टोन एज बोलते हैं। इसमें कॉपर और ब्रॉन्ज जो थे वो यूज होने लगे। तो ब्रॉन्ज तो ऐसे ही बनता है ना, कॉपर और टिन को मिला के। तो टिन भी था, ब्रॉन्ज भी, कॉपर भी था, तो उससे ब्रॉन्ज बन गया। तो नया स्मेल्टिंग ऑफ मेटल ओर का नया टेक्निक आया, क्राफ्टिंग ऑफ मेटल आर्टिफैक्ट शुरू हो गया, ह्यूमन सिविलाइजेशन के डेवलपमेंट वगैरह होने लगी। क्या ही काम का है। But the use of stone tools जो था वो गिवन अप नहीं किया गया था, ये हमने पहले भी पढ़ा था। स्टोन टूल अभी भी यूज हो रहा है, इसीलिए इसको चैल्कोलिथिक बोलते हैं। Some of the microlithic tools continue to be essential items. People began to travel for a long distance to obtain metal ores. इससे क्या होता है, चैल्कोलिथिक कल्चर्स डेवलप हुई हैं। चैल्कोलिथिक कल्चर्स जो है पूरे इंडिया में फैली हुई थी। Generally Chalcolithic cultures had grown in river valleys में जनरली डेवलप हुई हैं, लोग रिसोर्सेज के पास रहते थे। मोस्ट इंपॉर्टेंटली जो हड़प्पन कल्चर है वो तो चैल्कोलिथिक कल्चर ही है। और साउथ इंडिया में रिवर वैली जो गोदावरी की हैं, कृष्णा की हैं, तुंगभद्रा की हैं, पेन्नार की हैं। पेन्नार जो है वो तमिलनाडु में फ्लो करती है, पेन्नार रिवर यहाँ पे है। ये बैंगलोर में निकलती है, वहाँ पे जो बैंगलोर के पास हिल्स हैं जहाँ लोग घूमने जाते हैं वीकेंड पे, नंदी हिल्स, वहाँ से निकलती हैं। मैंने तमिलनाडु गलत बोला था, कर, आ, ये ये कर्नाटका से निकलती हैं और ऊपर बह के आंध्र प्रदेश में चली जाएंगी और सीधा सी में मिल जाती है। ये है पेन्नार रिवर, ठीक है। The Pennar river rises in Nandi Hills in Chikballapur district of Karnataka and runs north east through the state of Karnataka and Andhra Pradesh to empty into the Bay of Bengal. बस छह सौ किलोमीटर की रिवर है। तो पेन्नार रिवर के किनारे भी चैल्कोलिथिक साइट मिली है। तो ऊपर तो नॉर्थ वेस्ट में हड़प्पन साइट मिली, वो चैल्कोलिथिक है, लेकिन नीचे गोदावरी, कृष्णा, तुंगभद्रा, पेन्नार और कावेरी रिवर के बैंक्स पे हमें वैलीज में चैल्कोलिथिक कम्युनिटीज मिली हैं जो कि फार्मिंग करती थी इस पीरियड में।
Although they were not using metal in the beginning of the metal age, there is evidence of copper and bronze artifacts by the end of the second millennium B C. यहाँ पे भी कॉपर और ब्रॉन्ज का ये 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 प्रेजेंस मिलने लगा। Several bronze and copper objects like heads, uh, sorry, several bronze and copper objects, beads, terracotta figurines and pottery were found at Payyampalli in Tamil Nadu. Payyampalli हमने पहले ही देख लिया, तमिलनाडु में, वेल्लोर डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। इन्होंने जो कुछ इंडस की साइट्स बताई है बहुत फनी है, हमने तो बहुत डिटेल में पढ़ा है। रॉपर हो गया पंजाब में, कालीबंगन हो गया राजस्थान में, मोहनजोदाड़ो और चन्हुदाड़ो हो गया सिंध में, है ना। हड़प्पा हो गया पंजाब में, पाकिस्तान की लोथल हो गया अपने गुजरात में। तो यहाँ पे आ, हाँ, the chalcolithic as जो है उसके बाद आयरन एज आ जाता है, ऋग्वैदिक वाला काल। Iron is frequently referred in the Vedas, है ना, वेदास में नाम लिया जाता है आयरन का। Iron age of southern peninsula is often referred to related to megalithic burials. जब इंडियन सब कॉन्टिनेंट में आयरन एज आया ऊपर वाले साइड में तो उसको वैदिक काल बोलते हैं, और नीचे वाले साइड साइड में जब साउथ इंडिया में जब आयरन एज आया तो उसके साथ एक चीज एसोसिएट की जाती है मेगालिथिक साइड। मैंने आपको बताया था ना कि जो ब्यूरियल पिट्स होते थे उनके मुहाने पे बड़े बड़े पत्थर रख देना, ये मेगालिथिक स्टोन्स बोले जाते हैं। तो जब साउथ में आयरन एज आया था तो उस आयरन एज की एक खासियत थी कि ब्यूरियल पिट्स के सामने मेगालिथिक ब्यूरियल्स, मतलब मेगालिथिक ब्यूरियल्स थे, है ना। Megalith means large stone, mega and lith. The burial pits were covered with these stones. Such graves are extensively found in South India. Some of the important megalithic sites कौन कौन से हैं? हल्लूर एंड मास्की इन कर्नाटका हम डिस्कस कर चुके हैं पहले, तो हम हल्लूर को फिर से नहीं देखेंगे, लेकिन मास्की को भी देख चुके हैं तो उसको भी नहीं देखेंगे। Hallur and Maski in Karnataka. Nagarjuna Konda in Andhra Pradesh. अब ये आप बोलोगे दिखाने के लिए, नागार्जुन कोंडा आंध्र प्रदेश में कहाँ पे है? यहाँ पे है। Nagarjuna Konda is a historical town, now an island located near Nagarjuna Sagar. Nagarjuna Sagar जो बना हुआ है डैम, उसके पास में एक आइलैंड है, उसी पे नागार्जुन कोंडा अब को है, गुंटूर डिस्ट्रिक्ट में, Indian state of Andhra Pradesh, है ना। तो अमरावती स्तूपा भी इसके आसपास ही है, नागार्जुन कोंडा के आसपास। नागार्जुन सागर का बता दूं मैं आपको कि is a masonry dam located on Krishna river. Nagarjuna Sagar dam जो वो कृष्णा रिवर पे है। आपने नागार्जुन कोंडा भी देख लिया है ना। ओके, तो Nagarjuna Konda in Andhra Pradesh and Adichanallur in Tamil Nadu, ये हम डिस्कस कर चुके हैं। अधिचन्नालूर तमिलनाडु में कहाँ पे है? तो ये सारी जो साइट्स हैं वो आयरन एज की साइट्स हैं जिनमें मेगालिथिक ब्यूरियल्स देखे गए हैं। कहाँ कहाँ पे देखे गए हैं? हल्लूर और Maski in Karnataka, Nagarjuna Konda in Andhra Pradesh and Adichanallur in Tamil Nadu. Black and red pottery अभी भी हमें मिलेगा। उसके अलावा ब्लैक एंड रेड पॉटरी के अलावा आयरन आर्टिफैक्ट्स मिलेंगे such as hoe and sickles and small small weapons मिले सॉरी स्मॉल वेपन्स मिलेंगे ब्यूरियल पिट्स में, है ना। तो आयरन आ चुका है। अब यहाँ पे तमिलनाडु के हिसाब से हड़प्पन कल्चर अब यहाँ पे शुरू हो रहा है थोड़ी देर से, the Harappan civilization.
The earliest excavations in the Indus Valley were done at the Harappa, ये आपको सबको पता है, वेस्ट पंजाब में अर्लीएस्ट था, और मोहनजोदाड़ो में फिर हुआ सिंध में। अब ये दोनों प्लेसेस पाकिस्तान में हैं, तो इसको इंडस वैली सिविलाइजेशन बना गया, लेकिन बाद में इसको इंडस सिविलाइजेशन बोला है क्योंकि इंडस वैली में ही खाली नहीं था, बाद में तो धीरे धीरे इधर आ गया ना, गुजरात वगैरह में भी आ गया, राजस्थान में आ गया, अपने हरियाणा में आ गया। तो बाद में इसको इंडस वैली सिविलाइजेशन की जगह माना गया कि इंडस सिविलाइजेशन कहना ज़्यादा ठीक रहेगा, है ना। तो उसके अलावा हड़प्पन सिविलाइजेशन भी कह सकते हैं क्योंकि फर्स्ट साइट फर्स्ट साइट थी वो एक्सकवेटेड। इंपॉर्टेंट साइट जो है मैं नाम लूंगा, आपने सब देखा हुआ है। सिंध में कोट दीजी, राजस्थान में कालीबंगन, पंजाब में रोपर, बनावली हरियाणा में लोथल सुरकोतदा, मैप में डिस्कस हो चुका है सिक्स क्लास के, धौलवीरा ये गुजरात में। और the larger cities are approximately hundred hectares in size. जैसे मोहनजोदाड़ो का हमने पढ़ा था कि एक सौ पच्चीस हेक्टेयर था, है ना। मोहनजोदाड़ो को यहाँ पे कितना बोल रहे हैं, दो सौ हेक्टेयर बोल रहे हैं। ओरिजिन एंड इवोल्यूशन की बात करें तो लास्ट एट डिकेड्स में काफ़ी कुछ रिसर्च हुआ हड़प्पन कल्चर के बारे में। There are four important stages of Harappan culture evolution, और चार स्टेजेस को क्या बोला है, प्री हड़प्पन, यहाँ पे pre Harappan, early Harappan, mature Harappan और लेट हड़प्पन बोला है। तो हमें तो मेनली मैच्योर हड़प्पन पढ़ना होता है, लेकिन फिर भी हमें pre Harappan, early Harappan, mature Harappan और लेट हड़प्पन जानना ही होता है। प्री हड़प्पन स्टेज जो है वो बलूचिस्तान के पास लोकेटेड है, ईस्टर्न बलूचिस्तान के पास, है ना। प्री हड़प्पन जो स्टेज है वो ईस्टर्न बलूचिस्तान के पास लोकेटेड है। वहां पे मेहरगढ़ की साइट है, इसके बारे में हमने काफी डिस्कस किया है, याद रखिए, व्हीट एंड बार्ली। तो excavation at Mehrgarh north west of Mohenjodaro reveal the existence of pre Harappan culture. In this stage the nomadic people began to lead a settled agricultural life. यहाँ पे सेटल्ड एग्रीकल्चरल लाइफ हुई, व्हीट और बार्ली का विकास हुआ, ये हुआ था मेहरगढ़ में। In the early Harappan stage the people lived in larger villages. पहले तो विलेजेस थे बड़े बड़े, प्लेन में रहते थे, फिर वो टाउन डेवलप हुए इंडस वैली के around. Also the transition from rural to urban life took place during this period. The sites of Amri Nal, Amri Nal हमने पढ़ा था ना, एकदम साउदर्न पाकिस्तान में नीचे समुद्र के पास। The sites of Amri and Kot Diji, Kot Diji कहाँ पे हो गया, सिंध में, remain the evidence for the early Harappan stage. तो अर्ली हड़प्पन में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट मेहरगढ़ है, सबसे पुराना है। उसके अलावा कोट दीजी, आमरी भी अर्ली हड़प्पन में है। फिर आता है, सॉरी प्री हड़प्पन था ना, मेहरगढ़ तो प्री हड़प्पन हो गया सबसे पुराना। अर्ली हड़प्पन में कोट दीजी और आमरी आ गए, और मेच्योर हड़प्पन में तो कालीबंगन हो गया अपना राजस्थान वाला, वहाँ पे टाउन प्लानिंग, अर्बन फीचर सारे कुछ देखने को मिलते हैं।
लेट हड़प्पन में बोले तो जब डिक्लाइन होने लगा तो एकदम इधर हमारे इंडिया साइड आ गए, गुजरात साइड, तो लोथल में आ गए। तो लोथल जो था वो with the excavation at Lothal reveal the stage of evolution. Lothal with its port was founded much later. It was surrounded by a massive brick wall as flood protection. पहले कहीं स्टोन वॉल बोला था ना शायद, पता नहीं, स्टोन तो वॉल तो स्टोन नहीं यूज होता था, मुझे भी यही लगता है। It was surrounded by a massive brick wall as flood protection. कौन? लोथल नाम की जो लोकेशन है, पोर्ट सिटी जो है गुजरात में, वो लेट हड़प्पन का सिविलाइजेशन की निशानी है। वो समुद्र के बाढ़ से बचाने के लिए उसको मैसिव ब्रिक वॉल लगाया गया था वेस्टर्न साइड में। Lothal remained an emporium of trade between Harappan civilization and the remaining part of the India as well as Mesopotamia. ये हम ncert में भी पढ़ चुके हैं। फिर dating of the Harappan culture की है तो नाइनटीन थर्टी वन में सन बताया था ना हमने कि जॉन मार्शल ने ड्यूरेशन जो था एस्टिमेट किया था मोहनजोदाड़ो का three three hundred three thousand two hundred fifty B C से two thousand seven hundred fifty B C तक। बाद में तरह तरह से डेटिंग की गई है, डिबेटेबल है। फाइनली ट्वेंटी थ्री हंड्रेड से इसके में बता रहे हैं तमिलनाडु में कि ट्वेंटी थ्री हंड्रेड से सत्रह सौ पचास बीसी बोल रहे हैं ना। आपको ncert वाला मानना होगा जो वहाँ पे उन्होंने दिया हुआ था। आ, बाद में भी डेट मॉडिफाई हो सकती है, अभी भी रिसर्च चल रहा है। हड़प्पन कल्चर का जो है कुछ इंपॉर्टेंट फीचर देखेंगे। टाउन प्लानिंग, तो एक सिस्टम था इनका टाउन प्लानिंग का, line and line of the on the lines of the grid system पे है ना। ग्रिड सिस्टम, एक स्ट्रीट बनेगी, लेंस बनेंगे, सब आपस में एक दूसरे को राइट एंगल पे डिवाइड करेंगे और कई सारे रेक्टेंगुलर ब्लॉक बनेंगे। Harappa, Mohenjodaro and Kalibangan each had its own citadel. सबका अपना अपना सिटाडेल है, built on high podium of mud bricks, ये पढ़ चुके हैं वहाँ पे ट्वेल्थ क्लास में। और बिलो the Citadel एक लोअर टाउन होगा जिसमें कि ब्रिक हाउसेज होंगे, जिसमें कि कॉमन लोग रहेंगे। The large scale use of burnt bricks in almost all kinds of constructions and the absence of stone buildings. समझ रहे हो, बर्न्ट ब्रिक इधर सन ड्राइड और सन बर्न्ट और फायर बर्न्ट, लेकिन बर्न्ट ब्रिक होना हड़प्पन कल्चर में और स्टोन का ना होना, ये इनका यूनिक फीचर है हड़प्पन कल्चर का। इसके अलावा ड्रेनेज सिस्टम होता था connecting all houses to the street drains which were covered by stone slabs. और हमने पता था ना, या तो स्टोन स्लैब वगैरह से कवर होगा या ब्रिक से, ताकि उसको बार बार सफाई करने में सुविधा मिल सके। ठीक है, मोहनजोदाड़ो का जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पब्लिक प्लेस है वो ग्रेट बाथ है, वो सिटाडेल पे है। यहाँ पे उसकी मेजरमेंट बताई है thirty nine by twenty three by eight, वहाँ पे नहीं बताई थी। दोनों तरफ फ्लाइट के स्टेप्स हैं, डिस्कस हो चुका है। चेंज करने के लिए रूम है साइड में, और फ्लोर जो है वो बर्न्ट ब्रिक का बना हुआ है और पानी लीक नहीं होने दिया जाता था, लेकिन पानी ड्रॉ किया जाता था। Water was drawn from a large well in adjacent room and an outlet from one corner of the bath led to a drain. ठीक है, एडजेसेंट रूम से एक वाटर आता था वेल से और बाहर निकल जाता था।
Ritual bathing site माना जाता है इसको। The largest building in Mohenjodaro is a granary. Mohenjodaro में अगर सबसे बड़ी बिल्डिंग है तो ग्रैनरी। आप देखो ना, ग्रेट बाथ तो उनतालीस फीट लॉन्ग है, लेकिन ग्रैनरी तो एक सौ पचास फीट लॉन्ग, पचास फीट वाइड है। But in citadel of Harappa we find as many as six granary. Harappa की जो सिटाडेल है उसमें छह ग्रैनरी मिल जाएंगे आपको। इकोनॉमिक लाइफ देखेंगे तो एग्रीकल्चर, इंडस्ट्री, क्राफ्ट, ट्रेड हर कुछ था। वीट एंड बार्ली जो थे वो मेजर क्रॉप थे। इसके अलावा सिसम, मस्टर्ड और कॉटन भी उगाए जाते थे। कॉटन था, पहले भी बताया। सरप्लस जो ग्रेन था उसको ग्रैनरीज में डाला जाता था। एनिमल्स में शीप, गोट, बफेलो को डोमेस्टिकेट किया जाता था। यहाँ पे ये आया, the use of horse is not yet formally established. तो हड़प्पा में हॉर्स का अभी तक कोई जो है पक्का सबूत नहीं मिला है। यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा था। A number of other animals were hunted for food including deer. तो क्या क्या मिला यहाँ पे? Sheep, goat, buffalo, deer. Specialised group पहले भी पढ़ा है ना, डियर और एंटीलोप और गोट तो हर जगह आएगा, शीप हर जगह आएगी। Specialised group of artisans including goldsmith होते थे, ब्रिक मेकर्स होते थे, स्टोन कटर्स होते थे। हड़प्पन सील है ये, कई बार पढ़ चुके हैं। ब्रॉन्ज एंड कॉपर वेसल्स मिलते हैं are examples of the Harappan metal craft. Gold and silver के सिल्वर के ऑर्नामेंट मिलते हैं। पॉटरी जो है जनरली प्लेन होती थी और कुछ प्लेसेस में रेड एंड ब्लैक पेंटेड होती थी, वो डिस्कस कर चुके हैं। Red and black painted ware. Beads जो है वो कई सारे semi precious stone, lapis lazuli हो गया, जैस्पर हो गया, इनसे बनाए जाते थे, या कार्नेलियन हो गया। <coughs> इंटरनल ट्रेड जो था पूरे इंडिया के साथ काफी रैम्पेंट था। उसके अलावा फॉरेन ट्रेड भी था, है ना, मेसोपोटामिया के साथ था, अफगानिस्तान के साथ था, ईरान के साथ था। Gold, copper, tin and several semi precious stones were imported. Gold बाहर से आता था, कॉपर बाहर से आ रहा है, टिन बाहर से आ रहा है और कई सारे सेमी प्रेशियस स्टोन भी बाहर से आ रहे हैं। जो मेन जो एक्सपोर्ट जाता था हमारे से वो एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट जाता था। क्या भेजेंगे हम उनको? Wheat, barley, peas, oil seeds and a variety of finished products. जैसे कॉटन के गुड्स भेजेंगे, पॉटरी भेजेंगे, बीट्स भेजेंगे, टेराकोटा के फिगरीन्स भेजेंगे, आइवरी प्रोडक्ट्स भेजेंगे। There is much evidence to prove that trade links between the Indus and Sumerian people. वही जो मेसोपोटामिया के लोग हैं ना, उन्हीं को सुमेरियन पीपल बोल रहे हैं ना। तो हमने पहले ncert में स्टैब्लिश कर लिया है। इसके अलावा फिर से सुन लो आप कि कई सारे जो इंडस वैली के सील्स हैं वो मेसोपोटामिया में पाए गए हैं यार। और ट्रेड जो था वो बार्टर टाइप का था, ये भी हो चुका है। The seals and terracotta models of the Indus Valley reveal the use of bullock cart. Seal से हमें पता चलता है कि ये लोग बुलक कार्ट यूज करते थे, ऑक्सन यूज करते थे और उसके अलावा बोट एंड शिप भी यूज करते थे। सोशल लाइफ के बारे में बात करेंगे तो इनके ऑर्नामेंट्स देख रहे हो। Much evidence is available to understand the social life of Harappans. जो ड्रेस है बोथ मेन और विमेन, उनके दो पार्ट होते थे, अपर पार्ट अलग, नीचे वाला पार्ट अलग, है ना, शर्ट पैंट टाइप का अलग अलग गारमेंट होता था। एक तो यही बात है, आप याद रख लो आज से। बीड्स जो है वो दोनों मेन और विमेन दोनों मतलब पहनते थे। ज्वेलरीज में क्या क्या होता था? Bangles, bracelet, fillets, girdles, anklets, ear rings, finger rings, ये सब जो है विमेन वियर करती थी। And these ornaments were made of gold, silver, copper, bronze and semi precious stones. Cosmetic का यूज भी काफी कॉमन था। Various household articles made of pottery, Various household articles made of pottery, stone, shell, ivory and metal have been found at Mohenjodaro में कई सारे ऐसे हाउस होल्ड आर्टिकल मिलते हैं स्टोन, शेलरी, आइवरी और मेटल के बने हुए। Spindle, needle, combs, combs, fish hooks, knives are made of copper. Spindle, needles, combs, fish hook, knives are made of copper. पहले लेकिन हमने कहीं ये पढ़ा था कि स्पिंडल जो था वो टेराकोटा का भी बना था। Children's toys include clay carts, clay के बने हुए कार्ट होते थे बच्चों के खेलने के लिए, मार्बल्स होते हैं, बॉल हैं, डाइस रहते हैं, ये सब भी होते थे। फिशिंग जो है उनका कॉमन ऑक्यूपेशन था, while hunting and bull fighting were other pastime, है ना। फिशिंग जो था उनका ऑक्यूपेशन था रेगुलर, और हंटिंग और बुल फाइटिंग इनका पास टाइम भी था। There were numerous specimens of weapons of war such as axes, spearhead, dagger, bows, arrows made of copper and bronze यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। आर्ट्स की बात करेंगे तो हड़प्पन कल्चर में जो है स्कल्पचर वहाँ के देखोगे तो आपको हाई डिग्री ऑफ वर्कमैनशिप दिखेगा। मेन का, विमेन का, एनिमल का, बर्ड का, सबका टेराकोटा आपको मिल जाएगा। और सील पे जो कार्विंग है उससे ये पता चलती है कि मतलब स्कल्प्टर का प्रोफिशिएंसी कितना बढ़िया था। सबसे तो अच्छे मुझे सील ही देखने में लगते हैं इनके। एक जो फिगर ऑफ डांसिंग गर्ल जो है मोहनजोदाड़ो में जो मिली है ब्रॉन्ज की, रिमार्केबल फॉर इट्स वर्कमैनशिप। क्यों डांसिंग गर्ल अभी तक नहीं आया, कहीं नहीं था क्या? अच्छा, डांसिंग गर्ल कहीं क्यों नहीं दिखा अभी तक? अच्छा एक मिनट, डांसिंग गर्ल मैं दिखाता हूँ। अच्छा आप क्या इमेजिन करते हो? मैं मैं थोड़ा इसको अगर आपको ऐसे सीधा करके दिखाऊँ, आपको क्या लगता है इसकी कितनी होगी ऊंचाई? हाँ, कई लोगों को लगता है कि दो चार फीट तो होगी कम से कम, बट ये दिल्ली के नेशनल म्यूजियम में है, ठीक है। और क्या है कि पाकिस्तान बोलता है कि चूंकि मोहनजोदाड़ो उनके कंट्री में है तो एक्सकवेशन हुआ तो उनको अपना मिलना चाहिए। इंडिया बोलता है कि फ्रीडम के पहले मिला है, पाकिस्तान के फ्रीडम के पहले, तो फिर हम मतलब पार्टीशन के पहले, सॉरी पार्टीशन के पहले मिला है इंडिया को, तो फिर इंडिया क्यों लौट आएगी, उस टाइम तो एक ही कंट्री थी। तो ये जो डांसिंग गर्ल की मूर्ति है, पहले तो इस पर काफ़ी डिबेट है अगेन कि ये डांसिंग है कि नहीं है। इसका है ना राइट हैंड पीछे रखा हुआ है यहाँ पे, लेफ्ट हैंड आराम से यहाँ पे है, आ, यहाँ पे। तो ये याद रखना था कि राइट हैंड पीछे है, सुना है कहीं पूछा था। तो ये डांसिंग गर्ल की कितनी हाइट होगी आपको क्या लगता है? मतलब कुछ लोग गेस करते हैं ना दो तीन फीट, लेकिन नहीं है actually, this is only four inches, बस चार इंच का है ये, ठीक है। आपकी एक फिंगर है ना ऑलमोस्ट उतनी बड़ी, हल्की से बड़ी उससे, एक फिंगर के बराबर से, इतनी मतलब छोटी है डांसिंग गर्ल की इमेज। ये आपको दिल्ली के नेशनल म्यूजियम में दिख जाएगा। डांसिंग गर्ल is a हाँ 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 Dancing girl is a pre historic bronze sculpture. किससे बना हुआ? ब्रॉन्ज से बना हुआ है, ये भी याद रखना है। Made in the lost wax. Lost wax एक ब्रॉन्ज स्कल्पटिंग का प्रोसेस होता है, ये बताने की कोई जरूरत नहीं है, आपको मन होगा तो देख लेना, बहुत मजेदार चीज़ है। ट्वेंटी फाइव हंड्रेड बीसी में इंडस वैली सिविलाइजेशन से मिली थी मोहनजोदाड़ो से, अब चूंकि पाकिस्तान में हो गया है ना। आ, ये चार इंच की है और एक नेकेड यंग वुमन को डिपिक्ट करती है, और जो कि कॉन्फिडेंट पोस्चर में, नेचुरलिस्टिक पोज में है। राइट हैंड उसका पीछे वहाँ पे है रखा हुआ अपने हिप्स पे। Dancing girl is well regarded as work of art, cultural artifact of the Indus Valley civilization. और अर्नेस्ट मैके ने इसको डिस्कवर किया था और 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 मोहनजोदाड़ो में उन्नीस सौ छब्बीस में, बाद में नेशनल म्यूजियम दिल्ली में। आप कभी दिल्ली में घूमने जाएं तो आप देख सकते हैं, डिस्प्यूटेड बाय पाकिस्तान। <coughs> तो anyway, the Harappan sculptors revealed वगैरह हो गया। The the figure of a dancing girl from Mohenjodaro made made of bronze is remarkable for its workmanship. Its right hand rest on the hip while the left arm covered with bangles. Left arm में बैंगल्स भी थे जो मेरे से छूट गए। Bangles loosely in a relaxed posture, जो उसके लेफ्ट आर्म पे, लेफ्ट लेग पे रेस्ट कर रहे हैं ना। Two stone statues from Harappa, one representing the back view of a man and the other of a dancer, are also specimens of their sculpture. The pottery from Harappa is another important specimen of the fine art of the Indus people. Pottery भी बहुत important है। Pots and jars जो थे वो अलग अलग डिजाइन और कलर में पेंट किए जाते थे। पेंटेड पॉटरी जो है वो बेटर क्वालिटी की बनाई जाती थी और उनपे पिक्टोरियल मोटिव जो है, नहीं ये बोल रहे हैं कि the pictorial motifs consisted of geometrical patterns like horizontal lines बनाते थे, सर्कल बनाएंगे, लीव्स बनाएंगे, प्लांट एंड ट्रीज बनाएंगे, ये सब इनके पिक्टोरियल मोटिव होते हैं। पिक्टोरियल मोटिव क्या होता है? एक ही चीज को बार बार रिपीट करना। तो ऐसा नहीं ना कि पूरे में आप तरह तरह के पत्ते बनाते रहेंगे, कहीं भी <coughs> ऐसा आर्ट होता है तो चीजें रिपीट होती हैं। तो वही बात हो रही है कि circle, leaves, plants and trees के जो इमेज है वो रिपीट हो रही है। And some pottery pieces were pieces we find figures of fish और पीकॉक। कुछ पॉटरी पे फिश और पीकॉक की इमेजेस भी मिलती है। याद है ना पीकॉक का वर्णन किया था मेसोपोटामिया में एक अलग नाम से, कविताएं जैसी जो बात की थी। ठीक है, स्क्रिप्ट की बात करें तो हड़प्पन स्क्रिप्ट को आज तक पढ़ा नहीं जा चुका है, लेकिन इसमें चार सौ से छह सौ जो है इसके साइंस हैं, जिसमें कि चालीस से साठ जो है बेसिक हैं और बाकी उसके वेरिएंट हैं, है ना। राइट टू लेफ्ट लिखी जाती थी और in a few long seals the boustrophedon method was applied. Boustrophedon क्या होता है? एक लाइन में आप राइट से लेफ्ट लिखोगे और दूसरी लाइन में आप लेफ्ट से राइट लिखोगे, इसको बोलते हैं बॉस्ट्रोफेडॉन मेथड। तो कुछ कुछ जगह तो एक्चुअली में in a few long seals, जो बहुत लंबी लंबी सील हैं, उसमें बॉस्ट्रोफेडन मेथड मिल जाता है।
Parpola and his Scandinavian colleagues, ये कुछ रिसर्चर्स थे, उन्होंने ये कंक्लूड किया कि हड़प्पन का जो लैंग्वेज था वो द्रविडियन है, लेकिन इस पर डिबेट है, कुछ सोवियत वगैरह भी इसको मतलब मानते हैं, लेकिन और लेकिन कुछ लोगों का मानना है कि ब्राह्मी का वेरिएंट है। The mystery of Harappan script still uh, still exists and there is no doubt that the decipherment of Harappan culture will throw much light. Uh, जो भी है। रिलीजन रिलीजन जो है वो सील से लोग गेस करते हैं कि टेराकोटा फिगरीन से गेस करते हैं कि वो लोग कॉपर टैबलेट से गेस करते हैं, एक आइडिया लेते हैं। चीफ मेल को वो लोग पशुपति माना इन्होंने। प्रोटोशिवा में आपको कंफ्लिक्ट भी बता दिया कि ऋग्वेद में रुद्र का वर्णन है और रुद्र को पशुपतिनाथ नहीं बोला गया है, तो ये डिबेटेबल है। पशुपति मिले हैं, प्रोटोशिवा वो सील में रिप्रेजेंटेड है कि योगिक पोस्चर में थ्री फेसेस हैं और उनके टू हॉर्न्स हैं और ही सराउंडेड बाय फोर एनिमल्स। वहाँ पे एनिमल्स बताया नहीं था कौन कौन से थे, यहाँ बताया है। एलिफेंट है, टाइगर है, राइनो है, बफेलो है। एलिफेंट है, अब भूलना मत, प्रोटोशिवा की इमेज में एलिफेंट है तो एलिफेंट भी था हड़प्पन कल्चर में, टाइगर भी था तो टाइगर भी है, राइनो भी था उस एरिया में, और बफेलो तो था ही, है ना, अपने अपने डायरेक्शन में। Two deer appear on his feet. Chief female deity जो था वो मदर गॉडेस, ये वाले जो मदर गॉडेस को माना गया था। मदर गॉडेस जो है वो टेराकोटा में बनी हुई है ना, मदर गॉडेस जो है वो टेराकोटा में बनी हुई है। In later times linga worship was also prevalent. इन्होंने तो बिल्कुल बोल दिया कि प्रिवेलेंट है, लेकिन एक्चुअली वो डिबेटेबल है, खेल का सामान था कि लिंगा वर्शिप तो कौन जानता है। ट्रीज और एनिमल्स को भी पूजा किया जाता था, इनकी लिमिट्स है भाई, ये सब कुछ इतना कॉन्फिडेंटली बोल रहे हैं। ट्रीज एंड एनिमल्स की भी पूजा की जाती थी। घोस्ट और एविल में भी बिलीव करते थे और उनसे बचने के लिए एमुलेट्स भी पहनते थे, मतलब ताबीज हो गया। इनका मानना है कि ताबीज जैसा जो दिख रहा है तो मतलब घोस्ट और एविल में तो बिलीव करते ही होंगे, I am not sure. Burial method की बात करें तो आप मोहनजोदाड़ो चले जाओ या हड़प्पा चले जाओ या कालीबंगन चले जाओ, लोथल चले जाओ, रोपड़ चले जाओ, हर जगह ब्यूरियल मेथड है, हर जगह ब्यूरियल प्रैक्टिसेज हैं। या तो कंप्लीट ब्यूरियल करते थे, मतलब पूरी लाश को दफना देना, या पोस्ट क्रिमेशन जला के फिर दफना देना, दोनों चीजें करते थे। लोथल पे जो है the burial पिट जो है वो लाइंड बाय बर्न्ड ब्रिक्स था। पहले डिस्कस कर चुके हैं कि लोथल जो है वहाँ पे जो ब्यूरियल पिट था वो उसमें बर्न्ड ब्रिक्स से लाइन किया हुआ था, तो एक तरह से वो कॉफिन का मतलब हो गया तरीका। तो वुडन कॉफिन्स भी हड़प्पा में इनफैक्ट पाए गए हैं, ठीक है, हड़प्पा में वुडन कॉफिन्स भी पाए गए हैं, तो ये याद रख लीजिए आप। The practice of pot burials is found at Lothal sometimes with pair of skeletons, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि सती ही था जो कि पेयर ऑफ स्केलेटन था, ये नहीं पता चला है। तो लोथल में आपको पॉट ब्यूरियल भी मिल जाएंगे, मतलब घड़े जैसा बड़ा सामान बना दिया उसमें ही लाश को डाल दिया। अब डिक्लाइन पढ़ेंगे कि there is no unanimous point नहीं है कि क्यों हुआ, है ना। कोई बोलता है आर्यन इन्वेजन हो गया, कोई बोलता है कि नेचुरल कैलामिटीज आ गई, फ्लड वगैरह हो गया, कोई बोलता है ड्राइंग ऑफ रिवर्स हो गया, कोई बोलता है मानसून एब्सेंट हो गया, जो कि रिसेंट थियरी है कि मानसून काफ़ी टाइम तक, हजारों साल तक वहाँ ठीक से आया ही नहीं, तो लोग माइग्रेट कर गए ईस्टर्न साइड में इंडिया की तरफ। तो फाइनल ब्लो जो भी था, बोला जाता है कि आर्यन इन्वेजन के थ्रू हुआ, ये पुरानी थियरी है। और डिस्ट्रक्शन ऑफ फोर्ट्स जो है वो वही मैंने आपको ncert में बताया था ना क्या बताया था आपको? पुर, तो पुरंदर बताया था। ऋग्वेद में बोला है पुरंदर इंद्र को, तो इन्होंने मान लिया कि फोर्ट तोड़ने की बात हो रही है, कहीं और के भी तो फोर्ट की बात हो सकती है। एनीवे anyway, तो इन्होंने इसको पुरंदर को पूरा तो नहीं बताया इंद्र वगैरह वाली बात, लेकिन सीधा ये बता रहे हैं तमिलनाडु में कि the destruction of forts is mentioned in Rigveda. Also the discovery of human skeleton huddled together at Mohenjo-daro indicate that the city was invaded by foreigners. Again N C E R T में इसको रिफ्यूट किया गया है कि जो हडल टुगेदर है वो मैसेकर को इंडिकेट नहीं करता जो मोहनजोदाड़ो में है, क्योंकि ये डिफरेंट एजेस के हैं, है ना, डिफरेंट काल के हैं, तो फिर आप कैसे बोल सकते हो कि एक लड़ाई में मारे गए थे। The Aryans had superior weapon as well as swift horses which might have enabled them to become masters of this region. ये डिबेटेबल है, आर्यन लेकर आए थे हॉर्सेज और यहाँ पर अटैक कर दिया और सबको मार दिया, तो ये हम इस व्यू को फाइनल नहीं लेंगे आर्यन इन्वेजन को। लेकिन यहाँ पे हम घोड़े वाली बात फिर से आ गई है, तो आप ये याद रखिए कि हड़प्पन सिविलाइजेशन में हॉर्सेज का आज तक कोई सबूत नहीं मिला है। ये चैप्टर अब कंप्लीट हो गया। तो आपके इस तरह से मैंने इस वीडियो में एक्चुअली में काफ़ी मेहनत की है। मैंने सिक्स्थ क्लास का हिस्ट्री का chapter number one, chapter number two, chapter number three और चैप्टर नंबर फोर इसमें कवर किया, उसमें एक घंटा लगा। फिर मुझे एक घंटा लगा ncert का क्लास ट्वेल्व का थीम वन का फर्स्ट चैप्टर जो इंडस वैली सिविलाइजेशन है वो करने में, वो कंप्लीट हो गया। फिर मैंने अभी ये ये जो अभी किया, मतलब इसमें तमिलनाडु वाला किया, वो करने में मुझे ऑलमोस्ट एक घंटा लगा, या बोलिए शायद पचास मिनट लगे हैं। तो इस तरह से तीन घंटे का ये वीडियो बना है। तो आपने पेशेंस रखा इसके लिए काफ़ी आपका thanks. मज़ा आता है वीडियो कंप्लीट होता है तो। आप बस थोड़ा सब्सक्राइब कर लीजिए, मैं ये रिक्वेस्ट करूँगा, और देखते रहिए, बाकी आगे मैं वीडियो अपलोड करूँगा। अब यहाँ पे आपको करना क्या है कि ये तीन घंटे का वीडियो आपने किया, आपका इंडस वैली एकदम स्ट्रांग हो चुका है अब। तो अब आप जाके ना क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हैं। आपको क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं घटना चक्र से। घटना चक्र से इसलिए बोल रहा हूँ कि उन्होंने ऑलमोस्ट तीस साल का पूरा कंटेंट उठाया हुआ है, तीस साल के क्वेश्चन डाले हुए हैं, तो आप कर लेंगे तो आपका बहुत स्ट्रांग हो जाएगा। अब यहाँ पे मैं थोड़ा मैप डिस्कस कर लेता हूँ, दो चार मिनट बचे तीन घंटा होने में। ये ये मैच्योर हड़प्पन साइट तो ncert से लिया हुआ है, तो ये मैं आपको दिखा के क्या ही फ़ायदा करूँगा, ये तो मैंने दिखा ही दिया था, ये सब तो देखा हुआ है आपने, ये हड़प्पन ये सब हो चुका था। देखते जाइए देखते जाइए, ये सब हो चुका था, है ना। कुछ ऐसा भी आएगा। ये एक ब्यूरियल है, हड़प्पन ब्यूरियल है, थोड़े सामान वगैरह भी रखे हुए हैं इसमें। आहा, ये मैं आपको दिखाना चाह रहा था, देखिए ध्यान से देखिए। थोड़ा तो है आ, मुश्किल है थोड़ा, I know. इसमें आ, जो जो ये रेड वाला है ना और ये वाला आ, मतलब गोले वाला जो भी है वो sites belonging to Indus Valley civilization है। तो इधर के साइड ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, आप अपने देखिए, इधर देखिए रंगपुर, लोथल, सुरकोतदा, धौलवीरा और यहाँ पे देसलपुर भी है, इसको याद रखिए, कहीं भी डिस्कशन में नहीं आता। देसलपुर, धौलवीरा, सुरकोतदा, लोथल, रंगपुर, ये सारा आपका हो गया इंडस वैली का साइट है ना। इसके अलावा कालीबंगन राजस्थान, बनावली हरियाणा, रोपर है ना पंजाब, भगवानपुरा प्रोबेबली ये भी पंजाब में पड़ेगा है ना। इसके अलावा ये देखिए यूपी में ये पड़ेगा आलमगीरपुर, यूपी में पड़ेगा आलमगीरपुर, और प्रोबेबली यही दिखाना चाह रहा था मैं, यूपी में पड़ा आलमगीरपुर। ये देखिए इंडस वैली सिविलाइजेशन ऐसे है, हिंदू कुश माउंटेन इधर पड़ता है ऐसे, खैबर पास है, सब कुछ बताया हुआ आपका, मोहनजोदाड़ो इधर है, ये पूरा एरिया ये रहा है ना। अब देखिए मीठा थाल, मीठा थाल तो हो गया था ना आ, हरियाणा में। हम्म हुलास, हुलास जो है located in Saharanpur district of Uttar Pradesh is a late Indus Valley civilization. तो आलमगीरपुर और हुलास ये दोनों इंडस वैली सिविलाइजेशन है यूपी में। हुलास जो है वो सुल्तानपुर में, सहारनपुर में पड़ता है सॉरी, यहाँ पे, और यहीं पे आलमगीरपुर भी है। एक चीज़ थी कि यूपी में पिछले साल क्वेश्चन आया था, which of the following centres related to Indus Valley civilization are situated in Uttar Pradesh. Option दिए हुए आप ये बताइए, कालीबंगन होगा क्या? ये तो राजस्थान में, ये कट हो जाएगा, वन नहीं होगा। लोथल होगा क्या? टू नहीं होगा क्योंकि ये तो गुजरात में, तो वन टू नहीं होंगे ना। तो यहाँ पे वन है, यहाँ पे वन है, यहाँ पे टू है, ये तीनों कट गए, तो बचा क्या? थ्री एंड फोर है ना, थ्री एंड फोर, आलमगीरपुर और हुल्लास, ये दो लोकेशन मैं आपको बता रहा था। हुल्लास कहाँ पे पड़ रहा है? हुल्लास पड़ रहा है सहारनपुर में, और आलम आलमगीरपुर उसी के आसपास में पड़ रहा है। ये दोनों यूपी में इंडस वैली सिविलाइजेशन के लोकेशन है। एनीवे, अब सब्सक्राइब कर दीजिए आप, और बाकी thank you सुनने के लिए। आप क्वेश्चन अटेम्प्ट कीजिए, घटना चक्र से सॉल्व होने चाहिए, है ना, सॉल्व हो जाएंगे मेरे हिसाब से। यही डांसिंग गर्ल वगैरह का है। चलिए, ये मेगालिथिक साइट्स हैं, ये इस्लामाबाद दिखाया था आपको। चलिए, thank you फिर, thanks a lot, हाँ, have a good day.